आपने बिल्कुल सच सुना है, फिर से ग्रहण जो है वो लगने वाला है 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण, और ये बिल्कुल भारत में दिखाई देने वाला है। सो गाइज, इस वीडियो के अंदर मैं कुछ नियमों का बताऊंगी कि किन नियमों का एक प्रेग्नेंट लेडी को ग्रहण के दौरान पालन करना है। उन्हीं नियम को बताऊंगी जो मैंने मेरी प्रेगनेंसी में पालन किया था और मेरी कुछ सब्सक्राइबर भी उसे कंटिन्यू फॉलो करती हैं जब भी उनको उनकी प्रेगनेंसी में ग्रहण आता है। साथ में ये चीज़ें बताई जाएगी कि ग्रहण का टाइमिंग क्या होगा, क्या सूतक मान्य होगा इस बार जो भी चंद्र ग्रहण में लग रहा है, क्या जो ग्रहण है वो कौन-कौन से राज्यों में दिखाई देगा, कौन से राज्य में ज़्यादा प्रभावित होगा, क्योंकि किन नियमों के हिसाब से उसी हिसाब से पालन करना होगा। साथ में ये चीज़ें भी कही जाएगी, बताई जाएगी कि ग्रहण के दौरान एक प्रेग्नेंट लेडी को कौन-कौन से काम को बिल्कुल नहीं करना है, स्टॉप कर देना है वहीं के वहीं, क्योंकि इसका बच्चे के ऊपर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। बच्चा मेंटली या फिजिकली या किसी भी तरीके से दिव्यांग होने की चांसेस होती है। तो डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ना ही ये वीडियो मैं आपको डराने के लिए बनाई हूँ। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है कि आप नियमों का पालन कीजिए और दिमाग से रिलैक्स रहिए, ज़्यादा कुछ भी सोचना और करने की ज़रूरत नहीं है। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Welcome, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं इस चैनल पे, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ हम बात करते हैं 8 नवंबर को जो चंद्र ग्रहण लगने वाला है वो बिल्कुल भारत के बहुत सारे राज्यों में दिखाई देने वाला है। जैसे कि बात करें तो ये कोलकाता, सिलीगुड़ी, पटना और भी कुछ राज्यों में दिखाई देगा। सो आपको कंटिन्यू नियमों का पालन करना है। मैं उन महिलाओं के लिए भी बात करूंगी, अगर आपके राज्य में दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना है, तो भी आपको नियमों का पालन करना है, क्योंकि भारत में कहीं भी दिख रहा है तो ये एक बड़ी बात होती है। कह सकते हैं कि एक पृथ्वी पे जितने भी जीव जंतु होते हैं, ग्रहण से उनका प्रभावित होना बहुत स्वाभाविक सी बात है। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, आराम से नियमों का पालन कीजिए। अगर हम टाइमिंग की बात करें तो ये जो चंद्र ग्रहण है 8 नवंबर मंगलवार को जो टाइम होगी वो दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट से लगने वाला है, जो शाम को सात बज के सत्ताईस मिनट तक कंटिन्यू छः घंटे तक रहेगा। अब इस दौरान हम क्या करें कि नियमों का पालन हमसे हो जाए, करना क्या है, आप पूरे टाइम जो भी खाना पीना चाहती है खाइए, सब में तुलसी के पत्ते डाल दीजिए। अब नेक्स्ट, अगर आप सोना चाहती हैं तो हाथों को पैरों को बिल्कुल सीधा करके सोइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तो दिन का ग्रहण है। मेरी प्रेगनेंसी में रात को 2 बजे से लेकर सुबह 4-5 बजे तक ग्रहण था, तो मैं बैठी थोड़ी थी, मैं सो गई थी क्योंकि मुझे नींद आ रही थी। तो जब भी नींद आती है हाथों पैरों को सीधा करके सोइए। दवाइयाँ आपको जो दी गई है डॉक्टर्स रिकमेंड की है, मोस्टली कैल्शियम कैल्शियम आयरन होती है वो आप खाइए, छोड़िए मत एक दिन के लिए भी दवाइयाँ, क्योंकि अगर आप एक दिन भी दवाइयाँ छोड़ती हैं तो बच्चे के ऊपर इसका भी असर पड़ता है। सो ध्यान में रखिए इन बातों का। अब ये कहा जाता है कि ग्रहण इतना अशुभ होता है कि कोई भी नया काम नहीं किया जाता है, तो नया काम के तौर पे आप बिल्कुल मत कीजिए, मंदिर को स्पर्श मत कीजिए, घर के बाहर मत निकलिए, एक कमरे में रहिए और कमरे में चारों साइड से जिधर से लाइट आती है पर्दे लगा कर रखिए। मोबाइल, टीवी, इन सारी चीज़ों को वर्जित माना जाता है। और क्या करना है, अपनी लंबाई का धागा रख लेना है। धागा ग्रहण के 3-4 दिन पहले ही कट कर लीजिए और उस धागे को अपने पास रखिए। भगवान का नाम लीजिए, जिस भगवान में आप भरोसा करती हैं, जिनसे आप प्यार करती हैं। एंड ग्रहण समाप्त होने के बाद उसी धागे को गमले की मिट्टी में डालिए और पानी के बहाव में डाल सकते हैं, कहीं भी जहां आपका दिल करे। Thanks for watching guys, मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन ग्रहण से रिलेटेड कोई भी आपके दिमाग में अभी क्वेश्चन है तो मुझे नीचे आप कमेंट कीजिए। तब तब तक के लिए bye bye and take care.